वेलकम बच्चों। सो जैसे हमारा चैप्टर चल रहा है structure of atoms and nuclei, तो वहाँ पर हमने देखा था कि अलग-अलग जो थियरीज है हमारे पास, जैसे रुदरफोर्ड थियरी है, डाल्टन थियरी है, जे जे थॉम्सन ने अपने कुछ विचार वहाँ पे रखे, उसके बाद नील बोहर आए, उन्होंने अपनी थियरी रखी जिसको हमने तीन पोस्टुलेट में देखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो चीज़ें हम अभी तक पढ़ चुके हैं उसको थोड़ा सा हल्का सा क्या करते, रिवाइज करते। जैसे आप देखो स्टार्टिंग से अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो बोर्स पोस्टुलेट थे, बोर फर्स्ट पोस्टुलेट जो मैथमेटिकली क्या था, M V square upon R is equal to one upon four pi epsilon zero E square upon R square, ठीक है। जो सेकंड पोस्टुलेट था बोहर का, वो मैथमेटिकली अगर देखेंगे तो आपको मिलेगा M V R is equal to N H upon two pi, ये हमने देखा था। और थर्ड पोस्टुलेट जो था वो एनर्जी के संबंध में था, स्पेशली एनर्जी के संबंध में ध्यान में रखना। So E is equal to H nu is equal to E N minus E P था। अब ई एन क्या है, तो ये nth ऑर्बिट की रेडियस है, सॉरी एनर्जी है, और ई पी क्या है, तो ये पीथ ऑर्बिट जो होगा या फिर Energy Level जिसे बोलेंगे आप, उसकी एनर्जी है, ठीक है। फिर जब हम वहाँ पे आगे बढ़े तो हमने वेलोसिटी देखी थी, जो फार्मूला था v is equal to E square upon twice epsilon zero H into N. आप एन को साइड में यानी इस तरह से फार्मूला ले सकते हो, हमने इसलिए इसको ये किया ताकि हम उसका प्रपोर्शन बताएँ। Velocity is inversely proportional to the principal quantum number. और याद करो वहाँ पर हमने क्या किया था, जेड को लगा दिया था। अगर यहाँ पर क्या है कि नंबर ऑफ एटम्स आपको दिए हैं, हमने क्या किया था, सिर्फ हाइड्रोजन के लिए काम किया था, इसलिए वहाँ पे जेड को नहीं लिया था, ठीक है। लेकिन बाद में जब हमने यहाँ पर देखा, ठीक है, ये वेलोसिटी यहाँ पर जो नोट्स के लिए था ये, ठीक है। उसके बाद हमने रेडियस देखी, radius of nth Bohr orbit. तो रेडियस हमारे पास में R is equal to N square H square epsilon zero upon pi M Z E square, ये देखा। उसके बाद आगे बढ़े, वहाँ पर हमने देखा एनर्जी का फार्मूला। तो एनर्जी जो मिली थी आपको, एनर्जी मिली है minus M Z square E power four upon eight epsilon zero square N square H square, ये हमने देखा। ध्यान में रखना बच्चों, ये जो हमारे पास में ये एनर्जी का फार्मूला हमारे पास जो है, इसको ध्यान में रखना, ठीक है, इसका हमने इस्तेमाल करना है, ठीक है। चलो फिर आगे देखा हमने लास्ट टाइम में एनर्जी, एनर्जी के बाद में हमने देखा रेडबर्ग कांस्टेंट, ठीक है। तो रेडबर्ग कांस्टेंट हमारे पास में क्या था, ये था Rydberg constant. Rydberg formula use किया रेडबर्ग कांस्टेंट का, यानी जो आर था, आर हमने रखा था किसके लिए, आर रखा था यहाँ पे देखो एम ई पावर फोर, यहाँ पे थोड़ा मैं बड़ा बना दूँ, ठीक है, ताकि आपको दिखे, M E power four upon eight epsilon zero square C H cube is equal to R रखा था आपने किसमें, तो जब हमने क्या किया था रेडबर्ग फार्मूला देखा था, ठीक है। तो रेडबर्ग फार्मूला में ये देखा जिसका लिए इस्तेमाल किसका किया था, एनर्जी की फार्मूला का इस्तेमाल किया, एनर्जी का इस्तेमाल किया, ठीक है। लेकिन वहाँ पर हमने ये देखा था कि एनर्जी यानी इलेक्ट्रॉन एनर्जी कब रेडिएट करता है, तो इलेक्ट्रॉन एनर्जी तब रेडिएट करता है जब वो हायर Energy Level से लोअर Energy Level में क्या करता है, एंट्री करता है। जैसे अगर मान लीजिए कि ये स्टेज से वो अगर यहाँ पर आता है तो ही वो क्या करेगा, extra amount of energy liberate करेगा, ठीक है। उसके चलते हमने देखा था वहाँ पर हमको मिला, ठीक है। तो यहाँ हमको मिला कि one upon lambda is equal to Z square R ब्रैकेट पे one by P square minus one by N square. यहाँ पे पी और एन ये एनर्जी लेवल से, तो यहाँ पर हमने देखा था एन हायर एनर्जी लेवल है और पी, आ, थोड़ा लोअर एनर्जी लेवल है, ठीक है। और ये जो लैम्डा है, ये लैम्डा हमको वेवलेंथ देता है, ध्यान में रखना, इसी का इस्तेमाल आज के हमारे टॉपिक में करना है। और ये जो था हमारे पास, this is your Rydberg formula, इसको क्या कहेंगे हम, रेडबर्ग फार्मूला। और हाइड्रोजन एटम के लिए जिसमें इलेक्ट्रॉन वन है, प्रोटॉन वन है, उसके लिए जेड की, जेड का जो नंबर है, ठीक है, तो वो वन रखेंगे। तो यहाँ से जेड नहीं लिखा तो भी चलता है क्योंकि वन का स्क्वायर वन ही होगा। So one upon lambda is equal to, ठीक है, R into one by P square minus one by N square, ठीक है, ये हमने देखा था। तो यहाँ पर हमारे पास में ये चीज़ क्या थी हमारे पास में, ये रेडबर्ग फार्मूला हो गया, ठीक है। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, तो ये वहाँ पर जो यानी एनर्जी है, ये फार्मूला वगैरह ये आपके लिए जो मैंने आपके व्हाट्सएप पे नोट्स भेजे थे, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर जो रेडबर्ग फार्मूला पढ़ चुके हैं, हमारे पास में एनर्जी का फार्मूला है, ठीक है। अगर आप एनर्जी का फार्मूला यहाँ से चेक करेंगे, ठीक है, सो आपको एनर्जी का फार्मूला मिल जाएगा। ये हमारे पास में एनर्जी का फार्मूला जो हमने वहाँ से लिया था, ठीक है। सो चलो इसको थोड़ा सा अगर बना बड़ा बना दूँ, ठीक है। आपको मालूम है यहाँ पर एनर्जी का फार्मूला ये हमारे पास में ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है। So energy of electron in any orbit, nth orbit, हमने एन लिया ऑर्बिट यानी एनर्जी लेवल, ठीक है। तो वहाँ पे उसकी एनर्जी क्या होती है, टोटल एनर्जी जो पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी से बनती है वो है minus M Z square E power four upon eight epsilon zero square N square H square, ठीक है। अब यहाँ पर जो एन है, ये जो एनर्जी लेवल है या फिर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर या फिर नंबर ऑफ ऑर्बिट जो है, इसको अगर छोड़ दो तो बाकी सब कांस्टेंट है जिनकी वैल्यूज़ हमें मालूम है, और वो वैल्यूज़ बच्चों अगर हम रख देते हैं, ठीक है, तो हमको क्या मिलता है, एक पर्टिकुलर उसके यानी टोटल एनर्जी मिलती है। अगर मान लीजिए कि मैं एन की वैल्यू वन रखूँ, यानी वो आप ग्राउंड स्टेट बोल सकते हैं या फिर फर्स्ट ऑर्बिट बोल सकते हैं, तो उसके लिए जो वैल्यू मिलती है वो थर्टीन पॉइंट टू होती है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, लेकिन माइनस होती है, ठीक है, वो ध्यान में रखना। तो जैसे हमारे पास में इसकी वैल्यू हम देखेंगे यहाँ पर, जैसे मैं बाद में आपको बताऊंगा, तो यहाँ पर आपको नज़र आएंगे जो थर्टीन पॉइंट सिक्स, सॉरी मैंने थर्टीन पॉइंट टू कहा था, वो थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है जो माइनस में आएंगे, ठीक है, पहले के लिए, ठीक है। कब, जब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एन की वैल्यू वन रखूँगा और बाकी सबकी वैल्यू अगर रख दूँ तो आंसर वो वैल्यू कितनी मिलती है हमको, minus thirteen point six electron volt. उसी प्रकार अगर मैं क्या करूँ कि एन की वैल्यू टू रखूँ यानी सेकंड ऑर्बिट के लिए, तो इसको फोर से अगर, क्योंकि देखो एन नीचे है, एन की वैल्यू टू अगर रखेंगे तो टू का स्क्वायर हो जाएगा, तो सिंपली आप इसको क्या कर दो, फोर से डिवाइड करो। सो ये फर्स्ट के लिए हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर हमको सेकंड के लिए क्या मिलेंगे, तो फोर से डिवाइड करेंगे, माइनस तो रहेगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, और बचा वन यहाँ पे, और ये फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो सेकंड की एनर्जी क्या हो जाएंगी, सेकंड एनर्जी लेवल या फिर सेकंड ऑर्बिट की एनर्जी क्या होंगी, minus three point four electron volt ये होंगे। तो इस तरह से आप अलग अलग ऑर्बिट में अलग अलग प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है, Energy लेवल, अलग-अलग लेवल्स की एनर्जी निकाल सकते हो, ठीक है। यानी ये हो गए हमारे फर्स्ट एनर्जी लेवल की एनर्जी, ये सेकंड लेवल की एनर्जी, ऐसे थर्ड को निकालना है तो ये जो मेन वैल्यू आई है कौन सी हमारी 13.6, इसी को आप थर्ड, थर्ड की निकालना है तो 3 का स्क्वायर कर दो, नाइन, नाइन से डिवाइड कर दो तो आंसर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर अलग-अलग लेवल्स की यानी अलग-अलग ऑर्बिट की एनर्जी मिलेंगी। बच्चों ये तो हो गया हमारे एनर्जी ऑफ ऑर्बिट यानी उस लेवल की एनर्जी। लेकिन जैसे कि हमने देखा है एनर्जी, इलेक्ट्रॉन एनर्जी कब लिबरेट करेगा, कब रेडिएट करेगा वो, जब वो हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में क्या करेगा, जंप करेगा, ठीक है। यानी हमने ये देखा क्या कि when the electron jumps from higher energy level to the lower energy level then it radiates energy, वो एनर्जी को क्या करता है, बाहर फेंकता है, ठीक है। वो किसका, और वो, वो एनर्जी होती कितनी है, तो वो एनर्जी होती है हमारे पास में E is equal to H nu, लेकिन होती एक्चुअली कितनी है, तो जो हमारे पास में एनर्जी लेवल्स है उन दो एनर्जी लेवल्स में उनकी जो जो, अ, रिस्पेक्टिव एनर्जीज होंगी उनका डिफरेंस, इसलिए हमने वहाँ पे लिखा था E N minus E P. समझो एनथ ऑर्बिट की एनर्जी है हमारे पास में ई एन और पीथ ऑर्बिट की एनर्जी हमारे पास में ई पी। अब इसका जो भी डिफरेंस होगा वो डिफरेंस इतनी एनर्जी वो क्या करेगा, बाहर फेंकेगा, जो किसके बराबर होगी, एच न्यू। न्यू यहाँ पर हमारे पास में आपको मालूम है फ्रिक्वेंसी ऑफ रेडिएशन है, ठीक है। तो ये जो, अ, ये जो एनर्जी बाहर फेंकेगा वो, ठीक है, वो कौन से फॉर्म में आती है, वो आती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के फॉर्म में, ठीक है, जिसकी एक पर्टिकुलर वेवलेंथ होती है। हाँ बच्चों, जिसकी पर्टिकुलर क्या होती है, वेव-, वेवलेंथ होती है। सबसे पहले ये कंसेप्ट ध्यान में रखो, कब, कब वो लिबरेट करेगा, कब वो रेडिएट करेगा, जब हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में जंप करेगा, ठीक है। अच्छा, वो हायर एनर्जी लेवल में पहुंचेगा कैसे, तो इसको ध्यान में रखो। तो जो एनर्जी डिफरेंस है, अगर मान लीजिए कि मैं थोड़ा सा यहाँ पे बढ़, ठीक है, यहाँ पे देखो मैंने जी लिखा है फर्स्ट सेकंड थर्ड, एक्चुअली ये वन हो सकता है, ये सेकंड थर्ड ऐसा बोल सकते हैं हम, ठीक है, ठीक। तो यहाँ से अगर मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से ऊपर पे आना चाहता है, ठीक है, तो फर्स्ट ये जो दो हमारे पास, ये और ये हमारे पास जो ऑर्बिट्स है, इनकी जो एनर्जीज है उनका जो डिफरेंस है, ठीक है, तो उस डिफरेंस इतनी एनर्जी अगर मान लीजिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को मिलती है तो वो यहाँ से ऊपर आएगा, कहाँ पे, यहाँ आ सकता है। अगर ये इसका और इसका डिफरेंस इतनी एनर्जी मिल गई तो वो यहाँ से यहाँ आ सकता है, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि ये है और ये इसका जो एनर्जी डिफरेंस है उतनी एनर्जी अगर उसको मिल गई तो वो ऊपर आ सकता है, यानी अपने ग्राउंड स्टेट से उसके बाद वाले ऑर्बिट्स में वो आ सकता है, ठीक है। मैं फिर से कह रहा हूँ, यहाँ पे ग्राउंड स्टेट कहा मैंने, ठीक है, तो इसी को फर्स्ट कह सकते हैं, तो ये सेकंड होगा, ये थर्ड होगा, ये फोर्थ होगा। ये मत समझो कि ये ग्राउंड है तो बस यही सेकंड फर्स्ट सेकंड थर्ड, ऐसा नहीं। आप इसको वन टू थ्री फोर नाम दे सकते हैं ताकि वो फर्स्ट भी हमारा ग्राउंड हो जाए, ठीक है। ग्राउंड में जहाँ पे वो स्टेबल रहता है, ठीक है। तो अब मान लीजिए कि जो भी रिस्पेक्टिव लेवल्स है, जो भी ऑर्बिट्स है, उनके एनर्जी डिफरेंस, इतनी एनर्जी अगर उसको मिलती है तो वो लोअर Energy लेवल से कहाँ आएगा, अपर Energy लेवल में, हायर Energy लेवल में। लेकिन बच्चों ध्यान में रखो, यहाँ पे होता क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन आता है ऊपर के लेवल में वो बड़ा एक्साइटेड होता है, ठीक है। वो क्या होता है, एक्साइटेड। और कोई भी चीज़ अगर एक्साइटेड स्टेट में है तो ज़्यादा देर नहीं रहती, वो अनस्टेबल रहती है। तो उसको स्टेबिलिटी अगर चाहिए है ना, तो क्या है कि उसको अपनी एक्साइटेड स्टेट छोड़नी पड़ती है। मतलब मान लीजिए कि अगर, अ, वो यहाँ पर आ चुका है समझो, और यहाँ से यहाँ पर वो है, तो वो उसके साथ जो ज़्यादा की एनर्जी होंगी उससे वो एक्साइटेड होगा, तो एक्साइटेड होने के कारण वो यहाँ स्टेबल नहीं रह पाएगा, तो वो चाहेगा कि मैं नीचे चला जाऊँ, ठीक है। तो वो हो सकता है वो यहाँ आ सके, वो यहाँ आ सके, वो यहाँ आ सके। सबसे अच्छी स्टेबिलिटी देने वाला जो ऑर्बिट है वो फर्स्ट ऑर्बिट है, जिसको हम ग्राउंड स्टेट बोलेंगे, ठीक है, यानी ग्राउंड ऑर्बिट में आना चाहिए, फर्स्ट ऑर्बिट में। तो ये क्या करना पड़ेगा उसको, जो एक्स्ट्रा की एनर्जी, देखो यहाँ से वो ऊपर क्यों गया, क्योंकि उसको एनर्जी मिली। अब वो एक्साइटेड स्टेट में स्टेबल नहीं है वो, तो उसको वो एनर्जी को छोड़ना पड़ेगा, यानी वो हायर Energy लेवल से लोअर Energy लेवल में आएगा, लेकिन एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी जो भी उसको मिली है उसको छोड़ने के बाद, ठीक है। और इसलिए बार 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 क्या कह रहे हैं कि हमारे पास में जो है, ठीक है, कौन सी चीज़ कि रेडिएट कब करेगा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन रेडिएट तब करेगा जब वो हायर Energy लेवल से लोअर Energy लेवल में आ जाएगा, ठीक है। और जब वो आएगा तो उसके साथ में जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी है, यानी जो डिफरेंस है एनर्जी का, वो डिफरेंस क्या कर देगा, वो बाहर फेंकेगा। जैसे मैंने लिखा था यहाँ पर, ठीक है। तो ये E N minus E P, ठीक है, E N minus E P इतना जो भी डिफरेंस होगा वो उसको छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। और वो डिफरेंस किसके बराबर बन जाता है, तो एच न्यू इतना, ठीक है। तो ये होगा, रहेगा ध्यान में। सो चलो इसको स्टेटमेंट में बदल देते हैं। क्या बोलेंगे हम कि when electron jumps from higher energy level to lower energy level then it radiates energy, that energy is equal to the difference between the energies of the respective energy levels, ठीक है। And that energy is in the form of, that radiation is in the form of electromagnetic radiation having particular wavelength, having particular wavelength. उसके साथ में वो जो एनर्जी बाहर निकलेंगे, जो रेडिएशन बाहर निकलेंगे, उसका पर्टिकुलर क्या होगा, वेवलेंथ होगा, और उस वेवलेंथ को ही हम स्पेक्ट्रल लाइन कहते हैं। जो मान लीजिए कि समझो ये लैम्डा वेवलेंथ है, इस लैम्डा वेवलेंथ को ही हम क्या कहेंगे, स्पेक्ट्रल लाइन, ठीक है। इसको ही क्या कहेंगे बच्चों, स्पेक्ट्रल लाइन कहेंगे, ठीक है। अब अगर बात करेंगे तो ये जो वेवलेंथ है यानी स्पेक्ट्रल लाइन है, ये किसके ऊपर डिपेंड करेंगे, तो ये डिपेंड करती है हमारे E N minus E, E N minus E P बोलो, या फिर जहाँ से कहाँ से वो आ रहा है उसकी एनर्जी क्या है, ठीक है। तो वो जो एनर्जी ऑफ रिस्पेक्टिव लेवल्स है, ठीक है, जहाँ से वो आएगा उस पर डिपेंड करेगा ये वेवलेंथ यानी स्पेक्ट्रल लाइन, ठीक है। तो ये ध्यान में रखो। सो यहाँ पर ये थे हमारे पास में ये टोटल एनर्जी। इसको अगर मान लीजिए कि वैल्यूज़ रखते हैं तो ग्राउंड स्टेट की यानी पहले ऑर्बिट के लिए, पहले लेवल के लिए एनर्जी thirteen point six minus thirteen point six होगा, ठीक है।
उसके बाद में उसकी एनर्जी, ये सबसे कम एनर्जी होंगे, उसके बाद में वो बढ़ते जाएंगे तो माइनस थ्री पॉइंट फोर, ठीक है। पहला क्या कहा मैंने कि माइनस थर्टीन पॉइंट फोर है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएंगे ये। आ, दूसरे की है तो वो थ्री पॉइंट फोर समझो, आ, ये था, सॉरी थर्टीन पॉइंट सिक्स है, ये थ्री पॉइंट फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब बोलेंगे सर आ, नीचे में वो ये ज़्यादा है और ऊपर में तो कम है, यानी हायर Energy लेवल की तो एनर्जी कम है, नहीं, यहाँ पे एक्चुअली चेक करो यहाँ पर माइनस है, ठीक है। तो माइनस में नंबर बड़ा भले दिखता है लेकिन छोटा होता है, यानी ग्राउंड लेवल में अगर बात करेंगे तो वहाँ पे एनर्जी कम होती है, और जब एनर्जी कम होती है ना तभी जाके वो स्टेबल रह सकता है अच्छे से, वो एक्साइटेड नहीं होगा, ठीक है। तो जैसे जैसे वो ऊपर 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 जाते जाएंगे उसकी एनर्जी बढ़ते जाएंगे, ठीक है। अब बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, लेकिन निगेटिव में बढ़ने का मतलब एक्चुअली अपने मैथमेटिक्स में देखेंगे कम हो जाएगा। तो एक समय ऐसा आता है कि वो जीरो हो जाती है, ठीक है, वो एनर्जी क्या हो जाएंगी वहाँ पर जीरो। तो ये माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स के तुलना में जीरो भी तो बड़ा है भाई, क्योंकि ये हमारा निगेटिव है, ठीक है, ये ध्यान में रखो। सो, अब यहाँ पर आगे जो बढ़ने वाले हैं हम, वो ये चीज़ है, ठीक है, कौन सी कि जैसे हमको देखो यहाँ पर मैंने कहा कि ये एनर्जी वो लिबरेट करेगा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के फॉर्म में होंगे, जिसकी वेवलेंथ होंगी, समझो लैम्डा है, उस वेवलेंथ को ही हम स्पेक्ट्रल लाइन कहेंगे, जो किसके ऊपर डिपेंड करती है, उस Energy लेवल की जो एनर्जी उसके ऊपर डिपेंड करती है। और इसी के चलते हमारे पास में हमने वेवलेंथ के लिए रेडबर्ग कांस्टेंट के अनुसार, रेडबर्ग फॉर्मूले के अनुसार, ठीक है, एक क्या देखा था हमारे पास में, ये था, एक्चुअली सिलेक्ट नहीं हो रहा, ज़्यादा ही सिलेक्ट हो रहा, चलो जाने दो, हटाओ इसको, ठीक है। तो हमारे पास में लास्ट टाइम में हमने क्या किया था, जो फार्मूला देखा था रेडबर्ग इसमें, ठीक है। सो ये देखो one by lambda is equal to ये जेड स्क्वायर are और ये ब्रैकेट में one by P square minus one by N square, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर मैं इसको क्या कर लेता हूँ, सिलेक्ट कर लेता हूँ ताकि उधर में मुझे काम आ जाए, ठीक है, ध्यान में रखो, ठीक। आगे बढ़ते यहाँ पर, सो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको पेस्ट कर दूँ, ठीक है। चलो देखो, तो मैंने यहाँ पर लिखा है, इसको साइड में अगर मैं कर दूँ, देखो आप, ठीक है। तो ये हमारे पास में है, ये देखो ये था हमारे पास, इसको बड़ा बना दो, ठीक है। सो देखो यहाँ पर उसके ऊपर वो डिपेंड करेगा। So N higher energy level है और पी लोअर Energy लेवल है, यानी वो कहाँ से जंप करता है उसके ऊपर। अगर मान लीजिए कि वो फर्स्ट से, ठीक है, यानी एक्चुअली यहाँ से, ठीक है, यहाँ अगर वो जंप करता है, ठीक है, यानी इस ऑर्बिट से, ये हायर Energy लेवल समझो, यहाँ से वो यहाँ जंप करता है, तो जितनी एनर्जी बाहर जाएंगी उसकी जो वेवलेंथ होंगी वो वेवलेंथ हमारी लैम्डा होंगी, ठीक है। तो उसके अनुसार हमको एक स्पेक्ट्रल लाइन मिलेंगी। अगर मान लीजिए कि वो सेकंड से यहाँ आता है और यहाँ जंप करता है तो उसके अनुसार हमको वेवलेंथ मिलेगी, यानी स्पेक्ट्रल लाइन मिलेगी। अगर वो यहाँ से इधर आता है, ठीक है, तो इसके अनुसार हमको क्या मिलेगी, वेवलेंथ मिलेगी, यानी स्पेक्ट्रल लाइन मिलेगी। इसका मतलब अब इसके ऊपर अभी हायर Energy लेवल से वो ग्राउंड स्टेट में आ रहा है, यानी पहले स्टेट में आ रहा है, ठीक है, तो वहाँ पर अलग-अलग वेवलेंथ्स मिलेगी। उन सभी वेवलेंथ्स का यानी स्पेक्ट्रल लाइन का हम क्या करते हैं, बंच बना देते हैं, तो हम उसे सीरीज़ कहेंगे। उसको क्या कहेंगे हम, सीरीज़, ठीक है। तो डिफरेंट सीरीज़ हमको देखने को मिलता है। जैसे बच्चों हमारे घर में जब दीपावली होती है तो हम बहुत सारे लाइट्स लगाते हैं, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, लाइटिंग, यानी वो सीरीज रह-, सीरीज रहती है। उसी प्रकार यहाँ पे देखो हायर Energy Level से फर्स्ट पे आता, कहाँ पर आता वो ध्यान में रखना, कहाँ पर आता और कहाँ से आता, ठीक है। अगर वो फर्स्ट पे आ रहा, ग्राउंड स्टेट पे आ रहा, तो वो second, third, fourth, fifth, six यहाँ से आएगा, तो वहाँ के अनुसार हम उसको सीरीज़ को एक नाम देते हैं, ठीक है। अगर हो सकता है, देखो जैसे कि अगर ये हो सकता है कि वो यहाँ पर आए, यानी सेकंड पर आए तो यहाँ से आ सकता है, या फिर यहाँ से आ सकता है, ठीक है, इस तरह से हो सकता है। अगर वो थर्ड पर आए तो वो यहाँ से आ सकता है, यहाँ पर, तो वो डिपेंड करता है कि वो कहाँ से आने वाला है, उसके अनुसार हमारे पास क्या रहने वाला है, सीरीज, ठीक है। तो इसको समझो जरा सा, यहाँ पर आप चेक करो, ठीक है, जो मैंने कहा क्या origin of spectral lines in the hydrogen atom on the basis of Bohr's theory, ठीक है। तो जो स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे बताया वहाँ पे, यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जो मैं नोट्स आपको भेजूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सिंपली क्या चेक करना है, तो ये देखो, ये हमारे पास में क्या है, ये फार्मूला है, ठीक है। कौन सा जो मैंने वहाँ पर लिखा था, ये formula one by lambda is equal to hydrogen के लिए क्या जेड वन होगा, इसलिए फार्मूला क्या लेंगे, आर ब्रैकेट में one by P square minus one by N square, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना, ठीक है। अब इसके अनुसार क्या होगा कि अलग-अलग सीरीज़ आपको मिलेंगी, ठीक है। तो अलग-अलग सीरीज़ अगर आप देखेंगे तो the formation of different spectral lines in the hydrogen atom as shown in figure, तो यहाँ पर है, तो ये यहाँ पे थोड़ा सा पेंसिल से किया गया, क्लियर नज़र नहीं आएगा, बस ध्यान में रखना। ये हमारी क्या है, ये यहाँ पर जो है, मैं आपको बाद में दूसरी डायग्राम से बताऊंगा। ये फर्स्ट देखो जो, वो जो हमारे पास में राउंड राउंड में हमने बताया ना, ठीक है, यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये इस तरह से, तो वो आपको इस तरह से लाइंस लाइंस में बताया क्योंकि हमको वेवलेंथ मिल रही है, ठीक है, एक स्पेक्ट्रल लाइन मिल रही है इस हिसाब से, ठीक है। सो यहाँ पर ये हमारे पास में फर्स्ट लेवल है, ये हमारे पास सेकंड लेवल है, ये हमारे पास थर्ड लेवल है, ये फोर्थ लेवल है, इस तरह से लेवल, और ये नज़दीक नज़दीक हो जाएंगे, होते जाएंगे, क्यों? क्योंकि इसकी एनर्जी कम कम होते जाएंगे, ठीक है। एक्चुअली वो बढ़ते जाएंगे, लेकिन निगेटिव के, निगेटिव होने के कारण हम कम बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से मिलेंगे। अब मान लीजिए कि ये फर्स्ट ऑर्बिट है, यहाँ पर सेकंड से, ये थर्ड से, ये फोर्थ से, ये फिफ्थ से क्या हो रही है, जंपिंग हो रही है इलेक्ट्रॉन की, तो वहाँ पे अलग-अलग हमको वेवलेंथ्स मिलेंगी, अलग-अलग लाइन क्या मिलेंगी हमको, स्पेक्ट्रल लाइन मिलेंगी। तो जिससे देखो ये एक मिली, ये दूसरी मिली, ये तीसरी मिली, ठीक है, ये चौथी मिली, तो यहाँ पर एक इनका ग्रुप बन गया जिसको हम सीरीज़ कहेंगे, उसको नाम देते हैं, पहली सीरीज़ है लाइमन सीरीज़, ठीक है। आप उसको लाइमन पढ़ सकते हैं, लिमैन पढ़ सकते हैं, ठीक है, और प्रोनाउंसिएशन है आप कर सकते हैं उसको। तो यहाँ पर ध्यान में क्या रखना है कि जो हमारे पास सीरीज़ है, अलग-अलग सीरीज़, उसमें पहली लाइमन सीरीज़ होंगी, दूसरी हमारे पास में बाल्मर सीरीज़ होंगे, फिर आता है ये पैशन सीरीज़, फिर आती है ब्रैकेट सीरीज़, फिर आती है फंड सीरीज़, ठीक है। तो इस तरह से, तो इसमें कुछ एक सीरीज़ को समझो, ठीक है। एक सीरीज़ को समझ लेने के बाद में आपको उसके बाद समझने के लिए कुछ मेन मेन पॉइंट्स ध्यान में रखने पड़ेंगे। सबसे पहले लाइमन सीरीज़ कहाँ पर आता है, यानी लोअर Energy Level पे कहाँ से जंप होता है, ठीक है। तो ध्यान में रखना यहाँ पे P की वैल्यू वन होती है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी लेवल से फर्स्ट लेवल में जंप करेगा, ठीक है। फर्स्ट लेवल में जंप करेगा, इसका मतलब कहाँ कहाँ से होगा, एक तो वो सेकंड से आएगा, वो थर्ड से आएगा, वो फोर्थ से आएगा, वो फिफ्थ से आएगा, लेकिन आएगा कहाँ पे, फर्स्ट पे आएगा, ठीक है। यानी ट्रांजिशन, जिसको हम ट्रांजिशन बोलते हैं या फिर जंपिंग बोलेंगे, ठीक है। क्या है कि when the when the transition of electron takes place from some higher energy levels to the first energy level, then the series of spectral line is called as Lyman series, ठीक है। ध्यान में रखना, फर्स्ट पे आएगा electron, second third fourth fifth से कहाँ पे आएगा, फर्स्ट में, तो समझना लाइमन सीरीज है। यानी फॉर लाइमन सीरीज क्या हो जाएगा, पी तो फिक्स हो गया, वन होगा, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या किया था, जो पी लिया था वो लोअर एनर्जी लेवल थी, तो वो फर्स्ट हो गया, ठीक है, पी फर्स्ट ये हो गया वन। और वेवलेंथ उसके लिए फार्मूला क्या हो जाएगा, हमारे पास वेवलेंथ का formula one by lambda is equal to ये है, ठीक है। जैसे देखो ना, हमने यहाँ पे इसके पहले भी देखा, ये हमारे पास में फार्मूला है, ठीक है। ये एक्चुअली हमारे पास फार्मूला है, इसको अगर मैं पूरा सिलेक्ट कर दूँ, ठीक है, सो यहाँ पर फिर से मैं इसको कॉपी कर दूँ और उधर में लेके चलता हूँ आपके लिए, ठीक है, यहाँ पर है, ठीक है। सो देखो आप यहाँ पर ये फार्मूला, ठीक है। सो यहाँ one by lambda is equal to Z square, तो वैसे यहाँ पे जेड यहाँ से क्या हो जाएगा, अ, निकल जाएगा, इसको निकाल देते हैं तो आर और ये रहेगा हमारे पास, ये इतना सा जो पोर्शन है, ठीक है, इतना पोर्शन वो सिलेक्ट नहीं होगा, इसको इधर ला लेता हूँ मैं इसके पास में, ठीक है। सो ये one by lambda is equal to R one by P square one by N square. P हमारा लोअर एनर्जी लेवल है, ध्यान में रखना। लाइमन सीरीज के लिए पी वन होगा तो एन क्या होगा, एन वन नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि पी अगर वन है तो वन पे आ रहा है, मतलब एन की वैल्यू टू थ्री फोर फाइव ऐसी होंगे, इसलिए ध्यान में रखो the wavelength of spectral line in the Lyman series is one by lambda is equal to R one by one square, ठीक है, वन बाय वन स्क्वायर, क्यों, क्योंकि पी की वैल्यू वन होगी, वो वन पे आ रहा है, और वन बाई एन स्क्वायर रहेगा, तो एन की वैल्यू टू थ्री फोर ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब उसके बाद में वो कहाँ पे, ठीक है, यानी कौन से रीजन में, अल-, हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन तो है, लेकिन कौन सा, तो यहाँ पे ध्यान में रखना लाइमन सीरीज के लिए अल्ट्रा वायलेट रीजन होता है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान में रखो क्या है हमारे पास में, ठीक है, हमारे पास यहाँ हम बात करेंगे ये Lyman series lies in the ultraviolet region, ये देखो यहाँ पर अल्ट्रावायलेट रीजन में लाई करेगा, ठीक है, इतना सिंपल है, ठीक है। तो ये हमारे पास में जो वेवलेंथ है, जो स्पेक्ट्रल लाइन्स है, उसका जो ग्रुप है उसको हम सीरीज कहेंगे। पहली सीरीज हमारी लाइमन सीरीज, लाइमन सीरीज के लिए ध्यान में रखना पी वन होता है, यानी, यानी इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन यानी जंपिंग सेकेंड थर्ड फोर्थ से कहाँ पे होगा, फर्स्ट पे होगा, ठीक है, ये ध्यान में रखो, यानी फिक्स है, कुछ कुछ चीज़ें फिक्स है। ये यहाँ पर देखो पी वन रहेगा हमारे पास, एन की वैल्यू टू थ्री फोर से ऑनवर्ड्स रहेंगे, ठीक है। फार्मूला यहाँ पर जो रहेगा, ये फार्मूला में रखते समय यहाँ पे पी के जगह पे, ये पी के जगह पे वन रख दो, ठीक है, और वो रीज़न ध्यान में रखो अल्ट्रा वायलेट रहेगा ध्यान में। अब इसी के अनुसार दूसरा, ये अब फटाफट हो जाएगा, कौन सा, जैसे बाल्मर सीरीज है हमारे पास, ठीक है। तो बाल्मर सीरीज के लिए मैंने क्या कहा, अब बाल्मर सीरीज के लिए सेकंड पे आएगा, देखो यहाँ पे फर्स्ट पे आया था, अब सेकंड पे आएगा, तो सेकंड पे कहाँ से आएगा, थर्ड फोर्थ फिफ्थ से, तो यहाँ पे पी कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। और एन का क्या होगा हमारे पास में, थ्री फोर फाइव सिक्स इस तरह से हो जाएगा। जो फार्मूला है, फार्मूले में पी के जगह पे क्या रखेंगे, टू रखेंगे। और यहाँ पे अल्ट्रावायलेट रीजन था लाइमन में, यहाँ पे विजिबल रीजन रहेगा, बस ये ध्यान में रखो, ठीक है। यहाँ पर वो विजिबल रीजन रहेगा, समाप्त। क्या हो जाएगा, बाल्मर सीरीज क्या कहेंगे, एक में ध्यान में रखो, अपने बाकी का ध्यान में रखेंगे, ठीक है। When the transition of electron takes place from some higher energy level to the second energy level, यहाँ पे ध्यान में रखना, ठीक है। यहाँ सेकंड Energy Level पे हो रहा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान में रखेंगे तो यहाँ पर आपको फर्स्ट Energy Level में मिलेगा, ठीक है। और वहाँ पे अल्ट्रावायलेट रीजन, यहाँ पे विजिबल रीजन, ठीक है। उसके बाद थर्ड जो आता है, ये हमारी कौन सी है बच्चों, बाल्मर सीरीज है, ये हमारी कौन सी थी, लाइमन सीरीज थी, ठीक है। अब थर्ड जो है हमारी पैशन सीरीज है। पैशन में क्या होगा, पी की वैल्यू थ्री होंगी, यानी थर्ड पे फोर फिफ्थ सिक्स से आएगा, यानी ट्रांजिशन कहाँ से होगा, some higher energy level to third energy level, ठीक है। पी की वैल्यू क्या हो जाएँगी, थ्री हो जाएँगे। हमारे पास में फार्मूले में पी की जगह पे थ्री रख दो। यहाँ पर हमारे पास एन की वैल्यू क्या हो जाएँगी, फोर फाइव सिक्स, यहाँ पे ध्यान में रखो, यहाँ पे फोर है, हाँ, फोर फाइव सिक्स ऑनवर्ड्स होगा। और रही बात रीजन की, तो रेडिएशन यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन में वो रीजन कौन सा रहेगा, तो इंफ्रारेड रहेगा। कौन सा रहेगा वो, इंफ्रारेड, जो इनविजिबल होता है, ठीक है। उसके बाद में फोर्थ सीरीज आती है, वो ब्रैकेट सीरीज है, ठीक है। तो ब्रैकेट सीरीज में क्या होगा, वो फाइव सिक्स सेवन से फोर्थ पे आएगा, यानी पी की वैल्यू फिक्स हो गई, अ, फोर हो जाएगी। यहाँ पे पी की वैल्यू फोर रख दो और एन की वैल्यू फाइव सिक्स सेवन रख दो। और यहाँ पे नियर इंफ्रारेड ध्यान में रखेंगे, क्या बोलेंगे आप, नियर, यानी इंफ्रारेड के नज़दीक का रीजन होगा, ठीक है। और एक लास्ट वाली सीरीज ध्यान में रखना, फंड सीरीज। देखो इसमें पी की, पी से शुरुआत होती है, लेकिन हम पढ़ते समय फंड सीरीज बोलेंगे, पी को साइलेंट रखेंगे, ठीक है। सो, यहाँ पर फंड सीरीज के लिए क्या होगा, वो फाइव पर आएगा, तो कहाँ से आएगा, सिक्स सेवन आगे से आएगा, ठीक है। तो पी की वैल्यू यहाँ पे ध्यान में रखना, ये फिफ्थ है, ये फिफ्थ है, पी की वैल्यू फाइव होंगे, यहाँ पे फाइव रखेंगे और सिक्स सेवन एट से आएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ फार इंफ्रारेड रीजन ध्यान में रखना, ठीक है। तो इस तरह से हमको सीरीज मिलेंगी। इसमें क्या-क्या कॉमन चीज़ें ध्यान में रखनी, मैंने बोला कहाँ पर आता, यानी पी की वैल्यू कहाँ से आएगा, तो उसके ऊपर से लेना, ठीक है। फार्मूले में पी की जगह पे वो वैल्यू रख देना। उसके बाद में रीज़न ध्यान में रखना, अल्ट्रावायलेट है कि विजिबल है कि इंफ्रारेड है कि नियर इंफ्रारेड है कि फार इंफ्रारेड है, यानी इंफ्रारेड से दूर, ठीक है, यानी एकदम ऐसा नीचे नीचे डिक्रीज मैं बता दिया, ठीक है। चलो, और ये कंबाइनली, ये जो जब मैंने आपको बताया वो कंबाइनली इसमें आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो फर्स्ट Energy Level है, आप देखो प्रैक्टिकली उसकी एनर्जी कितनी है, minus thirteen point six electron volt. Second की कितनी है, minus three point four electron volt. आप इसको बराबर जो एन है उसका स्क्वायर करते जाओ और डिवाइड करेंगे इसको, ये देखो क्योंकि पहले की ये, फिर सेकंड में एन स्क्वायर होगा तो फोर से डिवाइड करेंगे तो ये, थर्ड में थ्री का स्क्वायर, तो इसी को नाइन से डिवाइड करो तो ये आएगा। फोर्थ के लिए इसी को फोर का स्क्वायर सिक्सटीन से डिवाइड करो तो ये बन जाएगा। फिफ्थ के लिए तो इधर से अपनी एनर्जी लेवल, एनर्जी यहाँ पे हायर एनर्जी में जा रही है, ठीक है। ये Energy लेवल है फर्स्ट, उसकी एनर्जी, सेकंड एनर्जी, ठीक है, Energy लेवल की एनर्जी, थर्ड की, ये फोर्थ की हो गई, ये यानी इधर नंबर बढ़ रहा है तो एनर्जी भी बढ़ रही है, ठीक है। या जाते जाते आप इन्फाइनाइट तक जाएंगे तो इधर में वो जीरो तक जाएगा। अब बोलेंगे सिर्फ बढ़ रही है और जीरो कैसे? बच्चों मैंने पहले भी कहा ये निगेटिव है, निगेटिव से कम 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 होना यानी एक्चुअली बढ़ना, और वो जीरो हो जाएगा, जहाँ पे आपको लास्ट में आयोनाइज्ड एटम मिलेगा, ठीक है। अब आयोनाइज्ड एटम क्यों? क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा एनर्जी अगर आप उसको दे देंगे तो इलेक्ट्रॉन हो सकता है कि एनर्जी लेवल छोड़कर बाहर आ जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा तो वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज तैयार होगा, ठीक है, यानी आयन तैयार होगा, यानी आयोनाइज्ड एटम आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों हमारे पास में क्या है, स्पेक्ट्रल लाइंस मिलना, फिर स्पेक्ट्रल लाइन का ग्रुपिंग यानी सीरीज तैयार होना, तो ये टॉपिक हमारे आज के इसमें था, ठीक है। तो इसके लिए, इसको समझने के लिए पहले आपको जो टोटल एनर्जी का फार्मूला है वो टोटल एनर्जी, ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर ही टोटल एनर्जी थी, उसके बाद में हमारे पास में राइडबर्ग कौन सा फार्मूला है, ठीक है। तो राइडबर्ग फार्मूला के बाद में वहाँ पर हमने ये देखा था, तो नोट्स के लिए हो गया ये टोटल एनर्जी का फार्मूला, ठीक है। फिर वो कहाँ से जंपिंग करता है इस तरह से ये, ठीक है। फिर वहाँ पे स्पेक्ट्रल लाइंस के क्यों लाइन मिलेंगी, क्यों स्पेक्ट्रल लाइन कहते किसको कहते, तो वो जो वेवलेंथ मिलती है ना अल्ट्रा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो एनर्जी डिफरेंस के बराबर बाहर निकलता when electron jumps from higher energy level to lower energy level, वो है, ठीक है। तो वो सब चीज़ें हमने यहाँ पर एक्सप्लेन करी है, ठीक है। सो आप इसको बराबर अच्छे से जो जो चीज़ें यहाँ पे हमने डिस्कस की है उसको फिर से अच्छे से उसको समझने की कोशिश करिए, ठीक है बच्चों। यानी आपको यहाँ पर पूरे के पूरे क्या हो जाएंगे, देखो यहाँ पे क्लियर नज़र भी आ रहा, ये लाइमन सीरीज़ है, यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूँ मैं, जो वहाँ पे राइटिंग में था ये लाइमन सीरीज़ अल्ट्रावायलेट में था, बाल्मर सीरीज़ विजिबल में था, पैशन सीरीज़ इंफ्रारेड में था, ठीक है। और उसके बाद में उन्होंने बताया नहीं, लेकिन हमारे पास में है कौन सी ब्रैकेट सीरीज़ है, फंड सीरीज़, ठीक है, जो नियर इंफ्रा और फार इंफ्रा के इसमें रहता, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आप इसको बराबर ये एनर्जी लेवल्स, एनर्जी भी आप ध्यान में रखना, ठीक है, यानी कौन से एनर्जी के लिए, एनर्जी लेवल के लिए कौन सी एनर्जी रहती है, ठीक है। सो बच्चों यहाँ पर अभी हम रुक जाते हैं, इस टॉपिक को अच्छे से करिए, ठीक है, क्योंकि अगर आप इसको समझेंगे बराबर एकदम, मैंने कहा लास्ट क्लास में आपको एकदम ट्रिकी बताया कि कहाँ पर आती है, पी क्या होता है, एन क्या होता है, कौन से रीजन में, बस इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी, ठीक है बच्चों। सो आज के लिए बस इतना ही, बाकी हम कंटिन्यू करेंगे बाद में। Till then bye.